तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दोस्तों आपके लिए मैं यहाँ पर लेके आया हूँ जो आपको लॉन्ग टर्म में यहाँ पर दोस्तों बहुत ज़्यादा बेनिफिट करने वाली है। तो आपको दोस्तों ये वीडियो पूरा ज़रूर देखना है ताकि आप कोई भी पॉइंट यहाँ पर मिस ना कर पाएँ और आप इसका पूरा पूरा बेनिफिट यहाँ पर ले पाएँ। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे हम अपने portfolio को सेव कर सकते हैं, कैसे बचा सकते हैं, कैसे हम यहाँ पर अपनी Strategy को इस तरीके से यहाँ पर इंप्लीमेंट कर सकते हैं कि bear market में दोस्तों जब करेक्शन आएगी अच्छी खासी, तब हमारा portfolio वहाँ पर एक मजबूत चट्टान के जैसे खड़ा रहे। क्योंकि देखिए दोस्तों अभी bull market चल रहा है और bull market में हमारा portfolio डेफिनेटली यहाँ पर कई गुना हमको अच्छा खासा मतलब रिटर्न जनरेट करके दे रहा है। और एक bull market में जो टिपिकल एक करेक्शन होता है वो हमको पिछले तीन चार दिनों से देखने को मिल रहा है। अगर हम इंडेक्स लेवल पे बात करें तो देखिए एक परसेंट अगर इंडेक्स करेक्ट होता है तो हमारा portfolio यहाँ पर पाँच परसेंट के आसपास, चार परसेंट के आसपास करेक्ट हो रहा है। और ये दोस्तों एक टिपिकल करेक्शन है, यहाँ पर आप कह सकते हैं कि एक ऐसा नहीं है कि क्रैश आया है, एक टिपिकल करेक्शन है, उसमें हमारा portfolio इतना खासा इंपैक्ट हो रहा है। तो आप मान के चलिए अगर जब bull market आएगा, जब यहाँ पर पूरा stock market, पूरा इंडेक्स क्रैश होंगे तो हमारे stocks में कितनी गिरावट आ सकती है, जहाँ पर सेवेंटी टू एट्टी परसेंट तक स्टॉक क्रैश हो सकते हैं। तो उस सिचुएशन में हमको कैसे जो है हैंडल करना है हमारा portfolio, कैसे हम bear market को हैंडल करें, इस वीडियो में दोस्तों आपको मैं बताऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा हमारी यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ जो हमको आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है वो है हमारा रिस्क एपेटाइट। हमारा रिस्क एपेटाइट क्या है, लो है, मॉडरेट है या फिर हाई है। तो हमको हमारा रिस्क जो है एनालिसिस करना पड़ेगा, रिस्क हमारा जो एसेस हमको करना पड़ेगा, कितना हम रिस्क ले सकते हैं। क्योंकि ज़्यादातर रिटेल निवेशक दोस्तों अगर हम बात करें तो you know यहाँ पर लो रिस्क और मॉडरेट रिस्क वाले हैं, क्योंकि सैलरीड पर्सन है आप ज़्यादातर देखेंगे तो कोई यहाँ पर ज़्यादा रिस्क लेता नहीं है। जो पैसा हम जनरेट कर रहे हैं हमारी इनकम से वही हम यहाँ पर लगा रहे हैं, तो रिस्क यहाँ पर हाई बहुत कम वाले हैं। तो मैं स्टैंडर्ड वे में बात करूँ यहाँ पर दोस्तों, बेसिक मैं आपके साथ पहले भी ये चीज़ बात कर चुका हूँ, फिर से एक बार रिआइटरेट करूँगा इस चीज़ को, क्योंकि रिआइट देखिए बेसिक चीज़ों को दोस्तों वापस से रिआइटरेट करना बहुत ज़रूरी है ताकि हमारा बेस वहाँ पर मजबूत हो। बेस मजबूत होगा दोस्तों तभी हमारी इमारत भी लॉन्ग टर्म के लिए खड़ी रहेगी, और बेस मजबूत नहीं होगा तो इमारतें ढह जाएंगी जब सिचुएशन आएगी, कभी कोई त्रासदी आएगी जैसे कि bear market वाली, तो फिर हमारा portfolio में काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। अगर मैं आपको एग्जांपल दूं केदारनाथ का, केदारनाथ का देखिए दोस्तों कितना ज़्यादा वहाँ पर बाढ़ आई तो सब चीज़ें वहाँ पर तहस नहस हो गई, लेकिन जो केदारनाथ का जो मेन टेम्पल था वो अप, अपनी जगह से टस से मस नहीं हुआ, उसको दोस्तों आँच तक नहीं आई, क्योंकि वहाँ पर उसकी नींव मजबूत थी, बेस मजबूत था। तो बेस मजबूत होगा तो, तो ही, तो ही दोस्तों वहाँ पर चीज़ें टिक पाएगी लॉन्ग टर्म के लिए। तो इसमें हम बात करने वाले हैं portfolio कैसे हमारा मजबूत रह सकता है। तो उससे पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि हमारा रिस्क एपेटाइट क्या है, लो है, मॉडरेट है, हाई है। तो उस हिसाब से दोस्तों हमको यहाँ पर समझना है। अब चलिए हम बात करते हैं portfolio लेवल पे। तो इस चीज़ के बारे में दोस्तों हम पहले भी बात कर चुके हैं, ये एक बेसिक है, स्टैंडर्ड है, इसको मैं अगेन रिआइटरेट कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको नहीं समझेंगे तो लॉन्ग टर्म में दोस्तों आपको काफ़ी नुकसान हो सकता है, हमको काफ़ी नुकसान हो सकता है। तो portfolio में जैसा दोस्तों हमेशा मैं आपको बोलता हूँ कि देखिए एलोकेशन इंपॉर्टेंट है। Portfolio में हमारे 50% एलोकेशन स्टेबल stocks का, सेफ stocks का, कंसिस्टेंट कंपाउंडर stocks का रहना चाहिए, क्योंकि जब दोस्तों मार्केट में करेक्शन आएगा तो ये stocks हमारे जो है portfolio को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेंगे। जी हाँ दोस्तों, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेंगे। जब इंडेक्स करेक्ट होगा तो हमारा portfolio इतना करेक्ट नहीं होगा। अगर लेकिन आपके portfolio में स्मॉल कैप है, Midcap है, माइक्रो कैप है, तो वहाँ पर हमारा portfolio में ऐसा डेंट पड़ेगा जिसको, जिसमें पैनिक आना लाजमी है। तो अभी आप देखा मार्केट में तीन से जो है दो ढाई परसेंट की करेक्शन आई, लेकिन जो, जो portfolio है लोगों के वो दस-दस परसेंट तक करेक्ट हो गए। उसके पीछे रीज़न यही है कि हमारे portfolio में बैलेंस नहीं है। Portfolio में बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने आपको बोला, बेस होना बहुत मजबूत, बेस मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। तो बेस हमारा क्या है, portfolio. तो portfolio में एलोकेशन होना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए 50% एलोकेशन आपको ऐसे stocks का रखना है जो कंसिस्टेंट कंपाउंडर्स हैं, स्टेबल stocks हैं, सेफ stocks हैं, ऐसे सेक्टर्स को बिलोंग करते हैं जो कि ज़्यादा क्राइसिस आने पर भी दोस्तों वहाँ पर इम्पैक्ट नहीं होते। तो अभी मैं आपको 15 stocks भी बताने वाला हूँ कौन से वो stocks हैं इस कैटेगरी में जो हमको यहाँ पर हमेशा अपने portfolio में रखने चाहिए। अब 30% वो है ग्रोथ स्टॉक जो कि हमारे portfolio में भी रहने चाहिए, लेकिन इसका पोर्शन कम रहना चाहिए। अब यहाँ पर डिपेंड करता है कि आपकी रिस्क एपेटाइट क्या है। अगर आपकी रिस्क एपेटाइट लो है तो आपको यहाँ पर 50 टू 60%, 70% तक यहाँ पर अपना जो है एलोकेशन रखना है। लेकिन आपकी रिस्क एपेटाइट मॉडरेट से हाई है तो आप यहाँ पर 30 टू 40%, 20% तक अपना एलोकेशन रख सकते हैं। ये इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है। जहाँ पर आपको ऐसी कंपनीज में invest करना है Midcap की, स्मॉल कैप की, जो क्वालिटी है, क्वालिटी से दोस्तों कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। इसको आप गांठ बांध लीजिए, क्वालिटी से कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, क्योंकि अगर क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ किया तो वो आपके portfolio में, अ, जो है काफ़ी ज़्यादा एक, मतलब आप समझ सकते हैं कि portfolio में रेडनेस का जो निशान है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है। जो रेड, जो, जो रेड आपको देखने को मिलेगा portfolio में, अगर क्वालिटी नहीं रखेंगे तो वो ज़्यादा हो सकता है रादर देन ग्रीन। तो इसलिए आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, क्वालिटी से कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। तो क्वालिटी हमेशा रखनी है, ऐसी कंपनी रखनी है जो कि सेक्टर लीडर हो या तो, या फिर उनकी जो है मोनोपोली हो, या फिर जो है कंपनीज़ के जो प्लान्स हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त हैं, क्वालिटी stocks है, मैनेजमेंट बहुत ही ज़बरदस्त है। ऐसे stocks में आपको हमेशा invest करके चलना है। लेकिन अगेन यहाँ पर मैं बोलना चाहूँगा आपकी रिस्क एपेटाइट आपको पहले असेस करनी है कि आप यहाँ पर लो रिस्क वाले हैं या आपके हाई रिस्क है या फिर आप मॉडरेट रिस्क वाले हैं। लो रिस्क वाले हैं, आपकी सैलरी आती है उसको आप invest करते हैं, आपकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, आने वाले टाइम में नियर फ्यूचर में आपको कैपिटल की रिक्वायरमेंट है, आपके कोई एस्पिरेशंस हैं, गोल्स हैं, बच्चों की पढ़ाई है, ये चीज़ें आपको हमेशा ध्यान रखनी है। उस, उसके बाद आपको अपने portfolio में उस हिसाब से एलोकेशन करना है।
ठीक है, तो ये हो गया 30% वाला पार्ट। 20% पार्ट जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूँ, अभी दोस्तों मार्केट में थोड़ा बहुत करेक्शन है, तो अगर आपके पास कैश नहीं होगा तो आप कैसे डिप्लॉय करेंगे, ठीक है। तो cash in hand, cash in bank होना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो सेविंग अकाउंट में हो, चाहे फिक्स्ड इनकम में हो, चाहे फिक्स्ड डिपॉजिट हो या फिर डेट Mutual फंड्स हो, तो ये आपके पास रहना ज़रूरी है ताकि आप सही समय आने पर जब क्वालिटी stocks करेक्ट हो रहे हों तो उसमें अपने पैसे को डिप्लॉय कर पाएँ, ताकि आपकी एवरेज अच्छी हो, आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है वो अच्छा खासा हो फ्यूचर में। अगर एवरेज अच्छी होगी तो जो आपने जो आपने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है उस पर आपको अच्छी रिटर्न मिले। और अगर आप यहाँ पर डाइवर्सिफाई करें तो वो और भी बेहतर चीज़ हो जाती है। गोल्ड में आप invest कर सकते हैं, निफ्टी बीज इंडेक्स फंड में भी आप पैसा लगा सकते हैं, ताकि आपको दोस्तों वहाँ पर लॉन्ग टर्म में काफ़ी इसका फ़ायदा हो और आपका portfolio में हेजिंग भी थोड़ी बहुत होती रहे। तो ये आपको कंप्लीटली रिस्क एपेटाइट अपनी असेस करनी है पहले, उसके बाद आपको यहाँ पर अलोकेशन रखना है। लेकिन मैं इन जनरल बात कर रहा हूँ, ज़्यादातर जो हम हम जैसे निवेशक हैं उनकी risk appetite low to moderate के बीच ही रहती है। तो हमको ये फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट वाला पार्ट दोस्तों कभी भी मिस नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब bear market आएगा, अगर आपके portfolio में स्मॉल कैप है, Midcap है, माइक्रो कैप है, तो portfolio अगर इंडेक्स 50% करेक्ट होता है ना, तो वहाँ पर आप समझिए कि आपके stocks 80% तक करेक्ट होते हुए हमको देखने को मिल सकते हैं और वहाँ पर होल्डिंग नहीं कर पाएंगे हम, क्योंकि हमको यहाँ पर समझना ज़रूरी है कि बिज़नेस कैसे काम करता है, क्या कंपनी की जो अपॉर्चुनिटी साइज़ है, क्या बिज़नेस यहाँ पर एक्सपेंड होगा। नॉलेज होना ज़रूरी है दोस्तों, पेशेंस होना ज़रूरी है, डिसिप्लिन होना ज़रूरी है। इसमें से एक भी मैट्रिक पे आप मिस करते हैं तो आप कभी भी उसको होल्ड नहीं कर पाएंगे। अगर मैं आपको करंट का एग्जांपल बताऊं, देखिए मार्केट में करेक्शन है, कई ऐसे बेहतरीन stocks हैं जो 20% 30% करेक्ट हो चुके हैं, लेकिन लोग वहाँ पर उनको बेच रहे हैं जो सोच रहे थे कि हम इसमें लॉन्ग टर्म invest करेंगे जब स्टॉक भाग रहे थे, लेकिन अब जब करेक्ट हो रहे हैं तो वहाँ पर वो पैनिक हो रहे हैं। इसलिए हो रहे हैं क्योंकि उनको बिजनेस की समझ नहीं है, उनको पता नहीं कि बिजनेस कैसे यहाँ पर ग्रो होगा, उनका बिजनेस मॉडल क्या है, किस कंपनी, किस प्रोडक्ट में कंपनी काम करती है, किस सेगमेंट को कंपनी, किस किस सेगमेंट में कंपनी काम करती है और किस किस यहाँ पर एंड कंज्यूमर्स को उनके सेगमेंट जो है उनके प्रोडक्ट्स केटर कर रहे हैं, उनकी क्या ग्रोथ है, सेक्टर कैसे ग्रो होगा, जो हमारा सेक्टर मतलब आगे सेक्टर कैसे ग्रो होगा, ये सारी चीज़ें दोस्तों जानना बहुत ज़रूरी है। तभी आपको कन्विक्शन आएगा, तभी कॉन्फिडेंस आएगा, तभी आप वहाँ पर अपने stocks को होल्ड कर पाएंगे। नहीं तो आप अच्छे stocks भी, अगर क्वालिटी stocks भी अगर आप लेके रख लेना, तो आप वहाँ पर जब bear market आएगा सब बेच के निकल जाएंगे। इसलिए आपको, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर जो है आपका लोकेशन प्रॉपर होना चाहिए ताकि कन्विक्शन कॉन्फिडेंस के साथ आप उनको होल्ड कर पाएँ, करेक्शन आने पे और आप बाय कर पाएँ। तो ये दोस्तों हमको समझना पड़ेगा, ठीक है। ये हमने समझ लिया हमारी रिस्क एपेटाइट क्या है। हमको bear market में अगर सर्वाइव करना है तो हमको अपना portfolio में बैलेंस रखना ज़रूरी है, portfolio को मजबूत करना बहुत ही ज़रूरी है। बेस मजबूत होगा दोस्तों तभी हम टिक पाएंगे। लॉन्ग टर्म में सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है stock market में। अगर आप सोच रहे हैं कि लॉन्ग टर्म प्लेयर हैं, तो दोस्तों अभी तो आपने सिर्फ ये शुरुआत देखी है और मार्कल, अ, stock market की एक विशियस साइकिल है। bull market आएगा तो बेयर साइकिल भी आएगी और बेयर साइकिल आएगी तो कई यहाँ पर निवेशक जो है हमको stock market छोड़ते हुए भी देखने को मिल सकते हैं। ये ट्रुथ है दोस्तों, कड़वा सच है ये। अगर आपको मैं थोड़ा सा एग्जैजरेशन लग रहा है तो यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा ये अभी मार्केट जब आपको असली, असली जब मार्केट आएगा वो आज से आने वाले कई सालों बाद आ सकता है। ऐसा नहीं मैं कह रहा कि अभी आएगा, अभी bear market जो bull market है चल सकता है, 3-4 साल चल सकता है, लेकिन कभी ना कभी तो आएगा और कभी ना कभी जब आएगा तो उस टाइम पर यहाँ पर हमको जो है फिल्टर होते हुए देखने को मिलेंगे कि कौन असली निवेशक है, कौन असली ट्रेडर है, कौन स्पेकुलेटर है। ये फिल्टर आउट होते हुए हमको देखने को मिलेंगे। तो इसलिए, इसलिए मैं बोल रहा चाहूँ, चाहूँगा, स्टैंडर्ड बात कर रहा हूँ, बेसिक है बहुत ही, लेकिन रिआइटरेट करना बहुत ज़रूरी है। 50 टू 60% का portfolio में अगर आपके अच्छे stocks होंगे तो आप वहाँ पर सर्वाइव कर पाएंगे। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर दोस्तों हम बात करते हैं कौन से वो stocks हैं जिस पे हमको invest करना चाहिए, जहाँ पर हमारी कन्विक्शन कॉन्फिडेंस के साथ हम होल्ड कर सकते हैं। और ये दोस्तों जनरल नेम्स हैं, मार्केट के लीडर्स हैं, यहाँ पर कोई नए नाम मैं नहीं बता रहा हूँ आपको। पिडिलाइट इंडस्ट्रीज मार्केट लीडर है दोस्तों। देखिए ऊपरी स्तरों से जितना भी डिप आता है इनमें आप बाय करके चल सकते हैं। आपके portfolio का जो ग्रीन पार्ट है, जो, जो बेस है जो आपका, वो इन्हीं स्टॉक से बनना चाहिए। और इस stocks में मार्केट में जब बेयर साइकिल है ज़्यादा करेक्ट नहीं होंगे, होंगे ज़रूर, तो वहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी की तरह आप इनको लीजिएगा, क्योंकि लॉन्ग टर्म में इनकी जो कंपनी की जो मैनेजमेंट है दोस्तों बहुत ही बेहतरीन है। जितनी भी कंपनीज मैं बता रहा हूँ, एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज़ आपने इनकी पास्ट में देखी है। नौ, और जो इनका, अ, जो कि अगर बात करें कंपनी कैसे ग्रो हो सकती है, तो इनके पास इस प्रकार के कैश फ्लोज हैं दोस्तों। ये कंपनीज लगातार कैश फ्लो जनरेट, जनरेट करती है, अपने इंटरनल अक्रूवल से ही अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर रहे हैं। कोई यहाँ पर इक्विटी कंपनी ज़्यादा डाइल्यूट करती नहीं है, डेट ज़्यादा रेस कंपनी करती नहीं है, और इनके पास जो रिजर्व्स है उसी से अपने बिजनेस में लगातार री invest करते हैं। और लगातार ये कंपनीज अपने you know monopoly के चक्कर में क्वालिटी के हिसाब से देखें या फिर ब्रांड एक रिकॉल जो ब्रांड इक्विटी है उसके हिसाब से बात करें तो दूसरे सेगमेंट में भी ये एक लीडरशिप क्रिएट कर लेते हैं। तो इस प्रकार की ये कंपनीज हैं। तो पिडिलाइट इंडस्ट्री हो गई पहली, दूसरी है एशियन पेंट्स। एशियन पेंट में देखिए अभी हमको रिसेंटली गिरावट देखने को मिली है। आप देखिए कितना गिरावट हुई है, ऊपरी स्तरों से स्टॉक जो है करीब करीब 3500 तक गया था, अभी 2900 तक आ गया। तो यहाँ पर कई लोग पैनिक कर रहे हैं, लेकिन उनको पता ही नहीं है क्वालिटी इस चीज़ की कि भैया ये कंपनी जो है शॉर्ट टर्म में इस क्वार्टर में जो नंबर्स आए हैं, मार्जिन प्रेशर हुआ है, उसकी वजह से कंपनी का जो स्टॉक प्राइस हमको गिरता हुआ देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर आप बिजनेस को देखेंगे, बिजनेस पे फोकस करेंगे, कंपनी के मैनेजमेंट ने क्या कहा है उस पर फोकस करेंगे, ये बोल रहे हैं कि आगे आने वाले सालों में, आगे आने वाले क्वार्टर्स में वापस से ये अपने टॉप लाइन बॉटम लाइन को एक स्टेबिलिटी लाते हुए देखने को मिलेंगे, मार्जिन वापस से यहाँ पर एक्सपेंड होते हुए देखने को मिलेंगे, जो अभी कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है। इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन है वो है इनपुट कॉस्ट इन्फ्लेशन। जी हाँ दोस्तों, इनपुट कॉस्ट इन्फ्लेशन मतलब कि जो रॉ मटेरियल कॉस्ट है काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है, इसकी वजह से मार्जिन प्रेशर देखने को मिल रहा है। और इसी की वजह से दोस्तों यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा ये जो गिरावट है ये अपॉर्चुनिटी की तरह आता है लॉन्ग टर्म में। तो ये गिरावट में ही हमको इन कंपनीज को बाय करना है लॉन्ग टर्म में।
नेक्स्ट है दोस्तों हिंदुस्तान यूनिलीवर, एक और बेहतरीन कंपनी एफएमसीजी की जायंट है। इस स्टॉक में भी आपको ज़्यादा मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगी। ये दोस्तों स्टॉक्स ऐसे हैं जहाँ पर देखिए धीरे-धीरे चलेंगे, बोरिंग स्टॉक आप इनको कह सकते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट दोस्तों एक बोरिंग जर्नी ही आप कंसिडर कीजिए। यहाँ पर अगर आप एक्साइटमेंट चाहते हैं तो stock market में एक्साइटमेंट सिर्फ आपको स्पेकुलेशन के जरिए ही मिलेगी, जहाँ पर रिस्क ज़्यादा है रिवॉर्ड कम है। लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर आप वेल्थ बनानी है तो आपको ऐसी कंपनीज में ही वेल्थ बनेगी जो कि बहुत धीरे-धीरे चलती है, कछुए की चाल चलती है और अंत में कछुआ ही दोस्तों जीतता है। रैबिट वहाँ पर हो सकता है कि आपको थक के हारता हुआ देखने को मिले, बैठ जाए, थक कर सो जाए, लेकिन जो कछुआ है वो धीरे-धीरे अपनी मस्त चाल चलता रहेगा, एंड डेस्टिनेशन पे पहुँच ही जाएगा। तो ये कंपनीज में पास्ट में भी वेल्थ बनी है, आगे भी बनती रहेगी अनटिल एंड अनलेस यहाँ पर कोई कॉर्पोरेट गवर्नेंस नहीं आ जाते हैं। ये तो हमको दोस्तों ट्रैक करने ही पड़ेंगे। stock market में इतना रिस्क तो रहता ही है, लेकिन हाँ रिस्क आपको मिनिमाइज करनी है तो आपके portfolio में बैलेंस होना जरूरी है। ऐसी कंपनीज में इन्वेस्टेड, इन्वेस्टेड होना बहुत जरूरी है। अगेन दोस्तों टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज टीसीएस आईटी की दिग्गज है, अभी हाल ही में इसमें करेक्शन देखने को मिल रहा है। तो ये करेक्शन में दोस्तों मौका बनता है ऐसी कंपनीज में, मतलब दिग्गज कंपनीज में इसको सोचने की जरूरत नहीं दोस्तों। जितने ऑर्डर्स इनके पास है, जितनी स्ट्रॉन्ग पाइपलाइन इनके पास है, उतनी ही हमको जो छोटी कंपनीज है उसमें देखने को नहीं मिलती। आप देखेंगे इनके पास ही ज़्यादा ऑर्डर हमको आते हुए देखने को मिल सकते हैं। एट्रिशन रेट आप देखेंगे तो एक तरह से सरकारी कंपनीज हैं ये, आ, मतलब काइंड ऑफ सरकारी कंपनीज आप बोल सकते हैं। आईटी सेक्टर की टीसीएस हो गई, इन्फोसिस हो गई, एचसीएल हो गई। तो इन कंपनीज में जो गिरावट होती है इनमें आपको बाय करके चलना चाहिए, कोई इनमें दोस्तों दिक्कत नहीं है, आपको लॉन्ग टर्म में वेल्थ यहाँ पर बनती हुई देखने को मिलेगी। नेक्स्ट है H D F C life. Again H D F C life पिछले काफ़ी टाइम से कंसोलिडेशन जोन में चल रहा है, ये भी बाय, ये भी आपको मूवमेंट नहीं दे रहा है, तो ये भी मूव करेगा, जो इंश्योरेंस सेक्टर है वो ग्रो करेगा। और ये भी दोस्तों एच डी एफ सी ग्रुप की बहुत बेहतरीन कंपनी है, तो ये भी आप कंसिडर कीजिए। एल्काइल अमाइंस, अमाइन सेक्टर में दिग्गज है दोस्तों, मोनोपोली यहाँ पर डुओपोली है, उसमें दोस्तों दिग्गज है, मैनेजमेंट काफ़ी बेहतरीन है, अमाइंस का दोस्तों यूसेज काफ़ी अच्छा है, यहाँ पर सेक्टर काफ़ी अच्छा ग्रो करेगा फ्यूचर में। अगर हम बात करें तो एक बेसिक रॉ मटेरियल है दोस्तों अमाइन, जो हमारी डेली लाइफ में भी यूज़ होता है, तो हमको यहाँ पर समझना पड़ेगा दोस्तों। ऐसा नहीं है कि आपने कंपनी के रिटर्न रेशोज देख लिए, आपने कंपनी की जो है प्रॉफिट एंड लॉस देख लिया, चलिए भाई कंपनी लगातार ग्रो कर रही है, नेट प्रॉफिट भी कंपनी का ग्रो कर रहा है, रेवेन्यू ग्रो कर रहा है, इससे दोस्तों कुछ नहीं होगा। आपको समझना पड़ेगा किस कंपनी किस सेक्टर में काम करिए, किस सेगमेंट में काम करिए, कंपनी के क्या प्रोडक्ट हैं, कौन से वो एंड कंज्यूमर्स को कम जो है प्रोडक्ट ये केटर कर रहे हैं और उसकी क्या डिमांड है, कम जो है फ्यूचर में इंडस्ट्री ग्रोथ कितनी आ सकती है, क्या एक्सपेंशन प्लान्स है, मैनेजमेंट यहाँ पर क्या गाइडेंस दे रहा है, ये सारी चीज़ें जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए दोस्तों मैं आपको कहता हूँ कि बिजनेस पे फोकस कीजिए, बिजनेस फोकस करेंगे तो आप प्राइस को नहीं देखेंगे, प्राइस अगर आप प्राइस पे फोकस करेंगे तो आप बिजनेस को नहीं समझ पाएंगे, और बिजनेस को नहीं समझेंगे तो आप चाहे किसी भी प्राइस पे खरीद लीजिए, जब मार्केट में डाउन टर्न आएगा, डाउन टर्न आएगा, आप चाहे कितना भी अच्छा प्राइस हो उस स्टॉक को बेच के निकल जाएंगे। तो यह है alkyl amines. H D F C bank financial sector का, प्राइवेट सेक्टर का दिग्गज लैंडर है दोस्तों, इसमें आंख बंद करके बाइंग कीजिए। और मैं आपको तब से बोल रहा हूं दोस्तों कि सेक्टर रोटेशन हो रहा है, आप देखिए सारे सेक्टर्स हमको डाउन देखने को मिल रहे हैं, लेकिन फाइनेंशियल सेक्टर की बात करें तो H D F C bank, Kotak bank, आप देखिए कितना अच्छी तरीके से भाग रहे हैं। तो फाइनेंशियल सेक्टर में अब पैसा आ रहा है, फाइनेंशियल सेक्टर आप अगर सोच रहे हैं ग्रो नहीं करेगा तो इंडिया दोस्तों अभी भी अंडर पेनिट्रेशन है, फाइनेंशियल जो फाइनेंशियल सेक्टर अभी भी अंडर पेनिट्रेटेड है। और जिस प्रकार से पीएसयू सेक्टर में कंसोलिडेशन हो रहा है, आप देखिए जहाँ पर बात हो रही है एसबीआई जैसे तीन चार बैंक बनाने की, छोटे-छोटे बैंक्स को मर्ज किया जा रहा है, तो आप देखिए shift is happening towards the private sector lenders, private sector banking यहाँ पर बहुत ग्रो करेगी आने वाले फ्यूचर में। और H D F C bank, Kotak bank आपको यहाँ पर बहुत बड़े बनते हुए देखने को मिलेंगे। और मार्केट कैप आप देखिए अभी नौ लाख करोड़ है, लेकिन ये मार्केट कैप कहाँ तक जा सकता है we you know we can not think. तो यह है H D F C bank, इसमें भी आप करंट लेवल पे, इन सब पे दोस्तों करंट लेवल पे बाय करके चलिए या फिर हर डिप पे इनको बाय करके चलिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगेन कोटक महिंद्रा बैंक देखिए क्या शानदार रनअप हो रहा है इसमें। एस्ट्रल लिमिटेड पाइप सेक्टर की दिग्गज कंपनी है, पाइप सेक्टर आने वाले सालों में काफ़ी ग्रो करेगा। और ये जो, यू नो जो ये जो कंपनीज हैं एक ज़बरदस्त दोस्तों लिक्विडिटी लेके बैठे हुए हैं, एक कैश रिजर्व्स है इनके पास, जो पीवीसी में रेजिन्स की जो अभी प्राइसेस में इश्यूज चल रहे हैं उनको आराम से ये हैंडल कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये कंपनीज आपको सस्टेन करती हुई देखने को मिलेगी मार्केट में। पीआई इंडस्ट्रीज एग्रोकेमिकल स्पेस की बहुत ही बेहतरीन कंपनी है, सीडीएमओ प्लेयर है, मतलब लगातार कंसिस्टेंट कंपाउंडर है दोस्तों। ये भी मैनेजमेंट बहुत ही ज़बरदस्त है इनका, एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज़ काफ़ी अच्छी हैं, लगातार जॉइंट वेंचर कर रहे हैं, लगातार नए सेगमेंट में उतर रहे हैं, तो ये अपने कैश फ्लोज को लगातार री invest करते हैं। और जो कंपनी दोस्तों लगातार कैश फ्लोज जनरेट करेगी, लगातार अपने कैश फ्लोज को री invest करेगी अपने बिजनेस में, अपने जो, जो कैपिटल एम्प्लॉयड है उसको लगातार ग्रो करेगी without any equity dilution, without you know raising any debt, जिनके पास अपने फ्री कैश फ्लो से ही अपने बिजनेस में री invest करेंगे, वो कंपनीज आपको ग्रो होती हुई आगे भी देखने को मिलेगी। डिवीज लेबोरेटरी फार्मा सेक्टर की बहुत ही बेहतरीन कंपनी, इसमें क्या ही बोले दोस्तों, आपको मैं बता चुका हूँ, सारी चीज़ें मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी। डिवीज लैब हो गई, नवीन फ्लोरिन में देखिए कितना अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिल रहा है, बिकॉज यहाँ पर ये क्वार्टर में हमको मार्जिन के फ्रंट पे इन कंपनीज में प्रेशर देखने को मिल रहा है। लेकिन लॉन्ग टर्म का नजरिया देखिए तो फ्लोरीन केमिस्ट्री दोस्तों यहाँ पर आप देखिए लगातार ट्रेंड में है, फ्लोरीन केमिस्ट्री में नई कंपनीज उतर रही है, फ्लोरीन केमिस्ट्री की डिमांड है और उसमें ये जो कंपनी है मार्केट लीडर है। फ्लोरीन केमिस्ट्री में इनके पास जो कैपेबिलिटीज़ हैं, आर एन डी कैपेबिलिटीज़ हैं, इसको कोई टक्कर देने वाला नहीं है। तो ये जो गिरावट है इनमें हमको मौके ढूंढने चाहिए। नेक्स्ट है Muthoot finance, pure play gold finance की कंपनी है दोस्तों, और साथ ही में ये एक हेजिंग भी आपको काइंड ऑफ प्रोवाइड कर सकती है आपके portfolio में, क्योंकि जब जब दोस्तों मार्केट बढ़ेगा तो मार्केट गिरेगा तो गोल्ड भी आपको अच्छा खासा डिमांड गोल्ड में बढ़ेगी, तो गोल्ड में डिमांड बढ़ेगी तो मुथूट फाइनेंस वहाँ पर आपको अच्छा परफॉर्म करता हुआ देखने को मिलेगा। ज़बरदस्त कंपनी की एसेट क्वालिटी है, मतलब एक it's a kind of bank दोस्तों, ये बैंक है मतलब गोल्ड फाइनेंसिंग का, आप इसमें आराम से मतलब आंख बंद करके लॉन्ग टर्म में निवेश कर सकते हैं। नेक्स्ट है नेस्ले इंडिया, फूड सेगमेंट में बात करें, चाहे बेबी फूड की बात करें, डेयरी प्रोडक्ट्स या फिर बेवरेजेस में मैगी, मार्केट में दोस्तों मोनोपोली है, आज भी चली है, आगे भी चलती रहेगी। यहाँ पर ये कंपनीज को कोई टक्कर देने वाला है नहीं। लास्ट है दोस्तों Bajaj finance, again finance sector की एन की लार्जेस्ट एनबीएफसी है इंडिया की, इसका भी प्राइस देखिए सात हज़ार पे चल रहा है, लेकिन आप सोच रहे हैं कि आप बाय नहीं करेंगे। तब से मैं बोल रहा हूँ आपको अट्ठारह सौ पे दोस्तों यहाँ पर सोच रहे थे कि नहीं ये इस स्टॉक में भी और गिरावट होगी, अब सात हज़ार पे सोच रहे हैं गिरावट होगी। तो मैंने आपको कई बार वीडियो बनाए कि हम वेट करते रह जाएंगे और ये जो, ये जो कंपनीज हैं चार लाख करोड़ का मार्केट कैप है भैया, ये बीस लाख करोड़ के मार्केट कैप तक चली जाएंगी और पता भी नहीं चलेगा। तो इनके, इनमें आपको हर डिप पे बाय करना है, क्योंकि फाइनेंशियल सेक्टर अभी भी मुझे लगता है इंडिया में काफ़ी ज़्यादा ग्रोइंग फेज में है और बजाज फाइनेंस के पास जिस प्रकार की एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज़ हैं, अपॉर्चुनिटी साइज़ की हम बात करें, बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पर हमको देखने को मिलती है। तो ये है दोस्तों पंद्रह कंपनीज और आई होप ये जो पंद्रह कंपनीज हैं आपके फिफ्टी परसेंट वाले portfolio का पार्ट ज़रूर होंगी। नहीं है तो दोस्तों आप कंसिडर कीजिए, और भी कंपनीज हैं, मैंने यहाँ पर काफ़ी कंपनीज मिस कर दी है, लेकिन आप अगर आपके नज़र में है कोई कंपनी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो आई होप ये वीडियो दोस्तों आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आप इस स्ट्रेटेजी के थ्रू चलते हैं तो मेरे ख्याल से दोस्तों आपको बहुत कम नुकसान वहाँ पर होगा। अगर दूसरी स्ट्रेटेजी, अगर आपकी रिस्क एपेटाइट ज़्यादा है तो आप अपने हिसाब से डिसीजन ले सकते हैं, लेकिन मैं स्टैंडर्ड बात कर रहा हूँ जहाँ पर लो रिस्क मीडियम रिस्क वाले हम जो निवेशक हैं उनकी बात करें तो portfolio यहाँ पर उस हिसाब से बैलेंस होना चाहिए, fifty percent, thirty percent, twenty percent या फिर सिक्सटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट या फिर अ, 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 अगर हम बात करें यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट ऐसे भी आप ले सकते हैं, या फिर थर्टी परसेंट या फिर टेन परसेंट ऐसे भी ले सकते हैं। तो ये आपको डिसाइड करना है, ये इंडिविजुअल का डिसीजन है। बाकी मैंने आपको एक ब्रॉड यहाँ पर दोस्तों जो है ओवरव्यू दे दिया कि कैसे हमको यहाँ पर तैयार रहना है। आज मार्केट में बुल रन है तो हमारे portfolio यहाँ पर हंड्रेड हंड्रेड परसेंट तक अप हैं, फिफ्टी परसेंट तक अप हैं, लेकिन आपको तैयार रहना है। bull market आज नहीं कल नहीं परसों तो ज़रूर, bear market सॉरी आज नहीं कल नहीं परसों तो ज़रूर आएगा, तो उसके हिसाब से हमको अभी अभी से तैयारी करनी है। bull market दोस्तों किस लिए होता है? bull market होता है कि हमारी जो रद्दी कंपनीज हैं, जो हमने ऐसी कंपनीज हैं जिनकी क्वालिटी चीप है, जो कंपनीज डेट पे जी रही हैं, उनको निकालने का टाइम होता है bull market में। और bear market में ऐसा टाइम होता है जब हमको क्वालिटी खरीदनी होती है। bull market में हमको रद्दी कंपनी निकालनी होती है और bear market में क्वालिटी खरीदनी होती है, क्योंकि वहाँ पर अपॉर्चुनिटी बहुत ही ज़बरदस्त मिलती है। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई भी क्वेश्चन डाउट है तो स्टिल आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.